हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे आम के पत्तों का तोरण बंधनवार। इस तरह से आप बना सकते हैं, बहुत ही आसान ट्रिक है और घर में आराम से आप बना सकते हैं। इसमें किसी भी अलग चीज़ की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको एक धागे की ज़रूरत है। मैंने मौली से ही तोरण बना लिया है और इस तरह से आप बना सकते हैं। बहुत ही आसान और अच्छा ट्रिक है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। अब मैंने आम का ढेर सारा पत्ता ले लिया है और उसे अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। कोई भी गंदगी नहीं रहना चाहिए ताकि वो आराम से हम बना सकें। और ये इस तरह से मैंने इसे धो करके सुखा लिया है। अब चलिए बनाना शुरू करते हैं। बनाने के लिए पत्ते के का दोनों भाग, दोनों साइड थोड़ा-थोड़ा कट कर देना है इस तरह से। अब इसके डंठल को कट कर देना है। इसके बाद अब इसे बीच से धीरे-धीरे लंबे लेंथ के हिसाब से काटना है, थोड़ा ज़्यादा काटना है ताकि उसका फूल आराम से बनाया जा सके। दोनों साइड इक्वली बराबर काटना है। और ये देखिए तीन भाग में बट गया। और इस तरह से पलट के लगाना है, ऊपर से ले जाना है, डंठल के ऊपर से ले जाना है और इसे फिर इधर से निकाल लेना है। दूसरे साइड वाले को भी डंठल के ऊपर से ही टर्न करना है। और ये देखिए दोनों को एक तरह से मिला दीजिए और उसी डंठल को फिर मोड़ करके उसमें लॉक कर देना है, जो लटकाने का काम में आएगा। और ये देखिए बहुत ही अच्छा फूल बनकर तैयार हो गया है। और उस डंठल के नॉट को ही हम धागे में डालेंगे और उसे बंधनवार तैयार होगा। मैंने इतना सारा ढेर सारा बना लिया है फूल उसका, पत्ते का। और अब चलिए इसे धागे में डालते हैं। बहुत ही फ़ायदेमंद होता है बंधनवार को अपने घर में अगर हम लगाते हैं तो उससे नेगेटिविटी जाती है और कहा जाता है कि हनुमान जी का वास है इसमें। और इस तरह से मैंने सारा तैयार कर लिया है। और इसे अब मौली को, मौली मैंने लिया है लंबा तोड़ करके दरवाजे के नाप का और इसे इसमें डाल लेना है। सारा फूल इसमें एक एक करके सीधा करके डालना है ताकि एक तरफ सामने फ्रंट में आपका सारा फूल एक तरह से दिखाई दे। इस ढंग से सारा घुसा लेना है। आप अपने मंदिर के दरवाजे पे लगा सकते हैं या फिर आप मुख्य द्वार पर भी लगा सकते हैं। ये देखिए मैंने तैयार कर लिया है और अब इसे चलते हैं दरवाजे पे टांग देते हैं।
बहुत ही खूबसूरत लग रहा है ये। बहुत ही आसान है जो आप अपने घर में आराम से बना सकते हैं। साल भर भी हम अपने दरवाजे पर तोरण को बदल बदल के डाल सकते हैं। जब पत्ता सूख जाए तो तोरण बदल दें। दूसरा डिज़ाइन अब हम बनाने जा रहे हैं। ये सीधा पत्ता है, इसमें कुछ भी कट नहीं करना है। सीधे तरफ़ से आपको ले जाना है और ये पीछे से आपको एक होल करते हुए डंठल को घुसा देना है और थोड़ा सा हल्का लाइट प्रेस करना है, देखिए इस तरह से। और ये तोरण बन गया है। इसे, इसके होल में ही मुझे मौली का धागा डालना है जो कि लटकाने के काम में आएगा। ये भी ट्रिक बहुत ही आसान है जो आप आराम से बना सकते हैं। इस तरह से सारे पत्तों का बना लेना है फूल और इस तरह से मौली उसके होल में घुसाया जाएगा। सारे पत्तों को एक एक करके इस मौली में डाल लेना है और तोरण बनकर तैयार हो जाएगा। मैंने सारे पत्तों को मौली में डाल लिया है एक लंबे से धागे में जो दरवाजे के साइज़ का है और इसे अब चलिए मेन डोर पे लगा देते हैं। ये देखिए, दूसरा मौली भी मैंने बना के तैयार कर लिया और ये लग गया। बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, आप भी चाहें तो बना सकते हैं। बहुत ही आसान ट्रिक है, बनाने में कोई भी परेशानी नहीं है। हर पर्व त्यौहार में आप बनाकर अपने दरवाजे पे लगा सकते हैं। मैंने फूल वाले मौली को, मौली वाले तोरण को अपने मंदिर के दरवाजे पे लगाया है और ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया, ट्रिक पसंद आया तो please like, share and comment करें। शेयर करना ना भूलें और सब्सक्रिप्शन ज़रूर करें ताकि आपको बार-बार मेरा नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देख सकें। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है, काफ़ी टंगा हुआ है। Thank you.